नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं nimesulide एंड paracetamol tablet के बारे में, यानी कि nimsquare p tablet के बारे में। दोस्तों, बहुत सारी कंपनियों के nimesulide एंड paracetamol आती है, लेकिन ये जो निम्सक्योर पी है ये स्मार्ट कंपनी की है और इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा होता है। और इस वीडियो में इसके फ़ायदे, नुकसान और इस्तेमाल करने का तरीका, कितने दिन तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इन सभी बातों को बताने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, nimsquare p tablet जो आती है स्मार्ट कंपनी की है और इसमें nimesulide जो है सौ एम जी होता है और paracetamol है तीन सौ पच्चीस एम जी होता है एक टैबलेट में। साठ रुपये इसका एम आर पी है दस गोलियों का। लेकिन दोस्तों ये एक जेनरिक प्रोडक्ट है तो आपको कम प्राइस में मिल सकती है। तो ये इसलिए ख़ास है दोस्तों, एक तो इसकी पहचान बहुत अच्छी है कि ये स्क्योर में आती है, चौरस में ये टैबलेट आती है। बाकी सभी कंपनियों की जो है लंबी आती हैं या फिर गोल आती हैं। तो चलिए इसकी बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों इसका उपयोग दर्द और बुखार को ठीक करने के लिए किया जाता है ज़्यादातर। वैसे अगर आप इसको डॉक्टर की सलाह के साथ में इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा बेटर है। फिर भी अगर आपके घर में ये रखी हुई है तो आप इसे कभी-कभी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, कोई भी नुकसान नहीं होता है। अगर आपको इस सॉल्ट से, इस nimesulide और paracetamol से कोई एलर्जी है तो आप डॉक्टर की सलाह के साथ में ही इस्तेमाल करना। दोस्तों इसका उपयोग दर्द, बुखार, जोड़ों का दर्द और घुटनों का दर्द, कमर दर्द, सूजन, नसों का दर्द हो या फिर नसों में खिंचाव हो गया है, मांसपेशियों का दर्द है, उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। और मांसपेशियों अगर मांसपेशियों के अकड़ने पर भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ ही साथ इसका उपयोग आप अर्थराइटिस की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए भी किया जा सकता है, गठिया बाय की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, आराम के लिए उसमें इस्तेमाल किया जा सकता है। जड़ से ठीक करने को तो नहीं मैं कहूँगा कि इससे जड़ से ठीक हो जाता है, लेकिन आपको काफ़ी रिलीफ मिल जाएगा। उसके लिए आपको अगर गठिया बाय की प्रॉब्लम है तो आपके लिए, आपको उसके लिए काफ़ी दवाइयाँ इस्तेमाल करनी पड़ती हैं, काफ़ी दवाइयाँ खानी पड़, खानी पड़ती हैं। तो डॉक्टर को दिखाकर ही आप इस्तेमाल करना या फिर उनको चेक करा कर ही दवाइयों का इस्तेमाल करना, जो भी आपने गठिया बाय की दवाई लेनी है, ठीक है। तो इसकी जो डोज़ की बात करें तो दोस्तों इसको सुबह शाम या फिर तीन टाइम भी इस्तेमाल किया जा सकता है या फिर ज़रूरत पड़ने पर भी इस्तेमाल किया जाता है। जैसी मरीज़ की कंडीशन रहती है उसी प्रकार से इसकी डोज़ को भी बताया जाता है।
और वैसे तीन दिन से लेकर एक हफ़्ते तक नॉर्मली डॉक्टर बता देते हैं, अगर जब आपको ज़्यादा बताते हैं तो आप इसको डॉक्टर की सलाह के साथ में ही इस्तेमाल करना। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें, नुकसान की बात करें तो इसको लेने से आपको पेट में दर्द हो सकता है या फिर मतली, उल्टी, घबराहट, पूरी बॉडी में खुजली होना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम लगती है पहले ही टैबलेट लेने से तो आप इसे बंद करके अपना डॉक्टर को ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपकी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।